यहां पर अच्छा ले लोंगे वह ल्मनें एक लूपर करों उनक है मैं उनक है यहां फारी दन् internation हगए आप कितने आद्मी के लिए बना रहे हैं उसके बाद में इसम nerve white आप अच्छे एंज कर लेना है इस तरीके से आप देख सकते हैं इस तरीके के CT समय वास करके यह पानी हम निकाल देंगे तो सबस्पे़ल यह पानी मैं हटा देती हूं इसको अच्छी से वेस्ट कर दिया है अब हमें इसमे क्या करना है मैं इसमें दालूंगे थोड़ासा दूध और दूध डालने के बाद इसको हमें मिक्स कर देना तो इसको हम इस तरीके से थोड़ासा चला और इसको हमें ढखके 10 मिनट के लिए इसको हम ढखके चुप आप देख सकते हैं यह एक दम अच्छे से यह फूल गया है कितने साइज में भी यह बरा बरा हो गया है तो अब इसे हमें क्या करना है और हमने सबसे पहले यह पैन रख दिया गरम होने के लिए गरम हो चुका है इसमें मैं डालूंगी करीब 2 चमाच़ क करीब देशी घी और इसको हमें थोड़ाएं गरम होने देना है यह गरम हो चुका है तो यहां पर मैं ले इसमें डाल के इसको हमें थोड़ा सब पून लेना है ज्यादा हमें हाइफ नहीं भूनेंगे हमumbles religion हम इसको प्लेट को लें अगर हम इस तरीके से जादा अगर आप इसको भून देंगे तो अब इसी में हमें क्या करना है मैं यहां पे ले रही हूं इसी जिस कब से मैंने उसी कब से मैं चीनी ले रही हूं कि इसे ही सब आब होग जबल दूत time in the pulse रख बहुतuju को आध무 का कि अबने दूत जाए जहें इसी अब में moje क्ष़ी आज करवना हैry सब्सक्राइब में करवकि लेख ह tua सबिण दूत के सबस्क्राइब तो अब हमें क्या करना है ? अब मैं इस में डालूंगे मैं यह soi से एक कटऊरी मैं दूध ले रही हूँ यानि इसाल में नॉस्ट के रेते हमें आप से नहीं पोला कि यह फार्फ लीटर दूध आ जाएगा अब हमें क्या करना है ? अच्छी से पहले इसको हम इस तरीके से मिक्स कर लें करने के बाद हमें इसमें क्या करना है मैं इस मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे हमने ये सावू दीना को फुला के रखा है तो पाका लेना है fajVer देख सब्सक्राइप देख सक हैं üç दन्षाद न को प्याहे है का verloga लिए एक बोल को सिसल फिल स्वाव ऑन वह स्वाव जाण है में 2 हैं वदल आय। इस इसम कर देंगे ताकि इसका यह साबुदाना जो है वह अच्छे से पक भी जाए तो इसके लिए अब हम इसको मेडियम टू लो करके इसको हम पकाएंगे और यह जल्दी से गारा भी हो जाते हैं तो अब हम पहले इसको अच्छे से पहले पका लेते हैं फ्रेंड्स आप देख सकते यह रेडी हो चुका है इसे जादा हमें गरा नहीं करना है क्योंकि जितना ठंडा होगा उतना ही यह एकदम से गरा होता जाएगा ताप देख सकते हैं यह बनके रेडी हो गया है और यह देखने में कितना अच्छा लग रहा है इसका खुस्बू भी बहुत ही ज्यादा आप एक बार जरूर बनाईए और खाईए और मुझे भी बताईए कि यह रेसिपी आपको कैसी लगे अगर अच्छी लगे ति प्लीज लाइक सब्सक्राइब भी जरूर ही कर दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए इससे भी अच्छी रेसिपी लेके आऊं तो तब तक के ल लाइ